ब्रह्मा जी को भगवान ने चतुष लोकी भागवत चार श्लोक में उपदेश किया उसको कहते हैं भागवत क्योंकि भगवान ने बताया इसलिए भागवत चार श्लोकों में संपुर्ण श्रीमत भागवत है लो खृष्ण जनम की कौन कहे कथा को पूरा करना हो तो बस इन चार श्लोकों के साथ पूरी हो जाएगी चारी श्लोक में भाग वा ब्रह्मा जी को कहा कि आप स्रिष्टी की रचना करो बोले स्रिष्टी की रचना करने से पहले है मुझे वो उसका कॉर्स करने दो कैसे रचना होती है डॉक्टर कब बनोगे जब डॉक्टरी पढ़ोगे वकिल कब बनोगे जब वकालत वाला पढ़ोगे तो मुझे भी पढ़ाओ कैसे मैं स्रिष्टी करूँ और स्रिष्टी तो करूँ लेकिन उसमें मैं आसक्त नो हूँ तो भगवान ने चार श्लोकों में ब्रह्मा जी को जो बताया वो है चतुश श्लोकी भागवाद देखो ब्रह्मा मैं जैसा हूँ मेरे यथार्थ स्वरूब का बोध तुमें मेरी इच्छा से मेरे अनुग्रह से हो जाए भगवान के अनुग्रह के बगएर भगवान को जानना संभव नहीं है पहला श्लोक अहमेवा समेवाग्रे नान्यद्यत सदसत्परम पश्चाद हम यदे तक्च योवशिश्यत सूस्म्यः सुनो जब कुछ भी नहीं था उस वक्त मैं था ये सब कुछ है इस रूप में मैं ही हूँ और जब ये कुछ भी नहीं रहेगा तब भी मैं रहूँगा काल सब को मिटा देता है लेकिन काल को कोई नहीं मिटा सकता वो काल मेरा ही रूप है मैं ही हूँ गिता में भी कालो उसमें लोक अक्षयकृत प्रवरुद्धा बगवान कहते हैं वो महाबारत की सिरियल में आप लोगों ने देखा था बच्चे तो तब छोटे थे वो वाली महाबारत वाली सिरियल आप लोगों ने नहीं देखी होगी लेकिन एक वो चक्र गुमता रहता था स्क्रिन पर मैं समय हूँ या वाज आती थे तो समय को सब पता है क्या क्या हुआ वो समय वो कालस्वरु परमात्मा सबका सक्षी है जो कुछ हुआ वो देखता है तुमारे करमों को तो देखता है अरे तुमारे विचारों को भी वो नौट कर लेता है पकड लेता है क्योंकि वो अंतरियामी है तुम्हारे भाओं को भी वो जान लेता है वो सर्वान तरिया भी उससे कुछ भी छुपा नहीं है तो जब कुछ नहीं था तब मैं था सृष्टी के आदी मैं केवल मैं ही था जब यह सृष्टी है तो इस रूप में मैं ही हूँ ये जो तुम देख रहे हो, ये मेरा शरीर है देखो आत्मा नहीं दिखती, शरीर दिखता लेकिन आत्मा है ना, अंदर चेतना है, तब तो हम जिन्दा लेकिन आत्मा दिखती है क्या शरीर को भी फाड़ कर रख दो, तो ये उसके किट्नी है ये छोटी वाली उंतड़ी है ये बड़े वाली उंतड़ी है ये हार्ट है ये लिवर है लेकिन किसी ने ये चिपी ये से निकाल कर दिखा ये इसकी आत्मा है आत्मा दिखती नहीं लेकिन होती तो है परमात्मा दिखता नहीं लेकिन होता तो है आत्मा नहो तो कुछ नहीं शरिर मुड़दा है चलेगा ही नहीं परमात्मा नहो तो ये श्रिष्टी चलेगी ही नहीं ये दिन रात हो रहे हैं रित्वें आती हैं जाती हैं वो नहीं दिखने वाले परमात्मा की शक्ती ही करती है सब बलई पल्ब है लेकिन प्रकाश तब मिलेगा इससे जब बिजली हो बलई साउंड सिस्टम है लेकिन आवाज तब मिलेगी जब बिजली हो हीटर बलई लगाया हो लेकिन बिजली ना हो तो कमरा गरम नहीं होगा गीजर भले ही लगाया हो लेकिन बिजली ना हो तो पानी गरम नहीं होगा ऐसी भले ही लगवाया हो बिजली ना हो तो कमरा ठंडा नहीं होगा बस ये सारी स्रिष्टी जो है वो चलेगी नहीं यदि परमात्मा की शक्ति नहो यह शरीर चेष्टा नहीं करेगा, बोलेगा नहीं, सुनेगा नहीं, हिलेगा नहीं यदि भीतर वा आत्मा चैतन्य नहो तो किसका ज़्यादा महत्व है वहिया? उस चैतन्य का, आत्मा का, परमात्मा परमात्मा क्या है? बुले व्यष्टी चेतना को आत्मा कहेंगे और समश्टी चेतना को परमात्मा कहेंगे इस शरिर को जो चला रही है उस चेतना को आत्मा कहेंगे और स्रिष्टी को जो चला रही है उस चेतना को परमात्मा कहेंगे इतना ही फरक है बाकि आत्मा परमात्मा ये की है जीवो ब्रम्माई बना परहा जो कुछ है उस रूप में तुम मुझे ही देखो ये स्रिष्टी ये जगत ये मेरा ही शरीर है और जब कुछ नहीं रहेगा फिर जो शेश रह जाता है जिसको काल भी नहीं मिटा सकता वो मैं हूँ योब शेश्ये तसोस म्यहम तो यह स्रिष्टी नहीं थी तब भगवान थे स्रिष्टी है तो इस रूप में भगवान ही है स्रिष्टी नहीं रहे कि फिर भगवान ही रहेंगे स्रिष्टी का आदी भगवान है शृष्टि का मद्य भगवान है, शृष्टि का अंत भगवान है, लेकिन भगवान का कोई आदी नहीं है, भगवान के पहले कुछ नहीं था, भगवान सब के पहले, लेकिन भगवान के पहले कुछ कोई नहीं, कुछ नहीं, भगवान सब के आदी, लेकिन भगवान का आदी कोई नहीं इसलिए भगवान स्वयम अनादी इसलिए भगवान का एक नाम है आदी और दूसरा नाम है अनादी क्योंकि सब के आदी भगवान है और भगवान का कोई आदी नहीं इसलिए भगवान अनादी है सब का मध्य भगवान है और सबका अंत भगवान है लेकिन भगवान का अंत नहीं है इसलिए भगवान अनन्त है इसलिए अनादी भी भगवान का नाम है अनन्त भी भगवान का नाम अनादिनि धनो विष्णु अनन्ताय नमहा रिशिकेशाय नमहा माधवाय नमहा गोविंदाय नमहा सबका आदि मद्य अंत परमात्मा है लेकिन परमात्मा का ना आदि है न मद्य है न अंत है नांतो न चादिर न चसंप्रतिष्टिशा अच्छा भगवान ने जो स्रिष्टी के विशई में कहा है वो आप अपने शरीर के विशई में कहो चलो जब ये शरीर नहीं था तब भी मैं था जब शरीर है तो इस रूप में मैं ही हूँ जब शरीर नहीं रहेगा तब भी मैं रहूंगा तो शरीर का आदी मैं हूँ मैं यानि आत्मा शरीर का मध्य मैं हूँ और शरीर का अंत भी मैं ही हूँ लेकिन मेरा आदी मेरा जन्म नहीं है न मेरी मृत्यू है आत्मा न पैदा होती है आत्मा न मरती है दूसरे श्लोक में बताया प्रुतेर्धम्यत प्रतियेत ना प्रतियेत चात्मनी तद विद्यादात्मनो मायां यथा भासो यथा तमां पहले भगवार ने अपने स्वरुप की विशह में समझाया अब माया के स्वरुप में माया क्या है वो ले हकिकत में जो है उसको छुपावे और जो नहीं है उसको दिखावे वो माया हकिकत में भगवान ही है सिवाए भगवान के कुछ नहीं है लेकिन उसको छुपाती है धांक लेती है और संसार है नहीं लेकिन उसको दिखावे माया सिनेमा देखने जाते हो हॉल में तो परदा कुरा है सभेद परदा Nothing is there जैसे प्रोजेक्टर शुरू हो गया और सिनेमा फिल्म चालू हो गई और कार भाग रही है कोई हिरो इन गा रही है हिरो फाइटिंग कर रहा है बारिश हो रही है बाढ़ा रही है अंदर समंदर है नदी बै रही है परदा भिग गया क्या अंदर आग लग रही है परदा जल गया क्या यह सब काय का खेल है माया का वो प्रोजेक्टर चल रहा है लेकिन प्रोजेक्टर को चलाने वाला और प्रोजेक्टर में ये जो फिलम चल रही है वो उसको गती देने वाला और उस फिलम के आर पाहर वो प्रकाश की किरने पास होती है तब जाकर के वहां परदे पर द्रिश्य कड़ा होता है तो वो जो प्रकाश है वो किसका है वो प् परमात्मा वाला प्रकाश नहों विजली नहों वो शक्ति नहों तो माया रूपी प्रोजेक्ट कामी नहीं करेगा लेकिन माया रूपी प्रोजेक्ट करके चलते तुम्हारे चित के परदे पर जो द्रिश्च दिखाए पड़ रहा है फिलम चल रही है उसी का नाम है यह संसा तो वाँ पानी दिख रहा है होता नहीं है आग दिख रही है लगी हुई नहीं होती है नहीं तो परदा जल जाता वस्तुत है जो सत्य है उसको मिथ्या बतावे वो भगवान की माया है यथा महांदि भूतानी भूतेश उच्चावचेश्वनु प्रविष्टान्य प्रविष्टानी तथा तेशुन तेश्वहं तीसरे श्लूप में ये कहा संक्षेप में समझ लो भगवान कहते हैं मैं सभी में हूँ और सब मुझ में हैं लेकिन फिर भी मुझ में होते हुए भी अप्रविष्ट है और मैं सब में होते हुए भी अप्रविष्ट है सिदा सा आप समझ लें कि सब में परमात्मा है और सब परमात्मा में है और उसका उल्टा भी समझ ले ना किसी में परमात्मा है ना कुछ परमात्मा में है यह तो कॉंट्राडिक्टरी बात लगती है ना अब इसको समझो के तो मज़ा आएगा सब में परमात्मा है और सब परमात्मा में हैं यह पहली बात सब परमात्मा में है ये जड़, चेतन, सारी, स्रिष्टी, आकार, समंदर, परवत, पशू, पंच्छी, जो भी है अनंता, अनंत, ब्रमान्द, सब परमात्मा में हैं और परमात्मा में हैं इसलिए है यदि परमात्मा में न होता तो ये कुछ नहीं होता ये जो एक्जिस्टन्स है पुरा वो परमात्मा के चलते है कैसे सोने का निकलेस, गले में निकलेस है, सोने का ये निकलेस है किस में, सोने में, सोना न होता तो निकलेस न होता, सोना ही न होता तो निकलेस का अस्तित्व न होता तो नेकलेस किसमे है? सोने में तो ये पुरा ब्रह्मांड ये पुरी सृष्टी किसमे है? परमात्मा में परमात्मा न होते तो ये सृष्टी न होते ये यूनिवर्सी न होता वो है इसलिए तो यूनिवर्स है तो सोने में नेकलेस है सोने में आकार बनाया गया, सोने का उसको नेकलेस बोला गया ठीक है? तो सोने में नेकलेस है और नेकलेस में क्या है? सोना नेकलेस में सोना ही है ना और क्या है? सोने का नेकलेस है तो नेकलेस में नेचरली, अबियसली सोना ही होगा तो सब परमात्मा में है और सब में परमात्मा और सब में परमात्मा है इसलिए तो हम हिल रहें डूल रहें परमात्मा में हम है इसलिए हम है लेकिन परमात्मा हमारे में है इसलिए हम जिन्दा है वो परमात्मा चला जाए तो मुर्दा तो सब में परमात्मा इश्वरस सरव भूतानाम रिद्देशेर जुनतिष्टती ब्रामयन सर्व भूतानी यंत्रारूढानी मायया गीता में मदवान कहता है चलो अब उल्टा करके देखो ना किसी में परमात्मा है ना कुछ भी परमात्मा में अब इसको कैसे सिद्ध करे कि भई यदि सब परमात्मा में होता तो परमात्मा तो नित्य है तो सब नित्य होता लेकिन ऐसा नहीं है परमात्मा नित्य है बाकि कुछ भी नित्य नहीं है इसलिए ये परमात्मा ने होते हुए भी परमात्मा में नहीं है और यदि सब में परमात्मा होता तो जैसे ही सब लोग मरते हैं तो परमात्मा भी मर जाता लेकिन ऐसा नहीं है लोग मर जाते हैं शरीर मर जाते हैं ये स्रिष्टी नाश को प्रप्त हो जाती है लेकिन परमात्मा ज्योंकात्यों बना रहता है इसलिए उनमें होते हुए भी नहीं बोले भूकम पाया महराष्ट में अपने लातुर में तो बहुत लोग मर गए क्यों बोले भूकम पाया रात में यू धर्ती हिली दगड के मकान बने हुए थे गिरे दिवारे गिरी लोग अंदर जितने थे सब दब के मर गए अंदर थे इसलिए मरे नो तो मकान गिरा उसके साथ साथ लोग मर गए तो यदि परमात्मा सब के भीतर रहता तो जैसे ही शरीर गिरा शरीर नश्ट हुआ तो परमात्मा भी नश्ट हो जाता लेकिन परमात्मा सब के वीतर होते हुए भी नहीं है क्योंकि शरिर नश्ट हो जाता है परमात्मा अब नेकलेस और सोने के अर्थ में एक बार समझ लो कि नेकलेस सोने में स्वर्ण में नेकलेस है और नहीं भी है यदि स्वर्ण में नेकलेस होता तो जब तक स्वर्ण रहता तब तक नेकलेस रहता लेकिन क्या होता है जैसे ही सोनी के पास गया गभी ये डिजाइन पसंद नहीं है अब इसमें से हमको दूसरे वाली डिजाइन जो लेटेश्ट डिजाइन है आजकल की जो चलन में हैं वो वाली डिजाइन का नेकलेस बना दो तो सोनी ने क्या किया नेकलेस को भठी में डाला तपाया नेकलेस खतम लेकिन सोना खतम हुआ? नई उसकी लगड़ी बन गई, गठा बन गया धातू तो रही यदि इस नेकलेस सोने में होता तो जब तक सोना है तब तक नेकलेस रहता लेकिन अब देखो क्या हुआ? सोना तो है लेकिन नेकलेस नहीं रहा इसलिए स्वरण में नेकलेस होते हुए भी नेकलेस नहीं है और यदि सोने में नेकलेस इसी प्रकार नेकलेस में सोना होता तो नेकलेस के मिटते ही सोना भी मिट जाता लेकिन नेकलेस मिट गया जब भठी में गलाया गला दिया तो necklace मिट गया लेकिन सोना जूंकातियों बना हुआ इस बात को जो समझ लेगा उसको वेदांतिक philosophy समझ में आ जाएगा It's very interesting इतना समझ लेगा उसको सृष्टी का सारा रहस्य समझ में आ जाएगा परंतिम श्लोक में एतावदेवजिग्यास्यम तत्वजिग्यासुनात्मना अन्वयव्यतिरेकाभ्याम यच्यात सरवत्र सरवदा जो तत्व को जानने की इच्छा रखते हैं वो इतना ही समझ ले कि अन्वय और व्यतिरेक से और सरवदा और सरवत्र जो है वो क्या है इसको थोड़ा सरलता से समझें कार्य और कारण ये दो है दो होते हुए भी ये ये की है कार्य माने जो हुआ है कारण मतलब जिस से हुआ है cause and effect there is no effect without cause ये नियम है तो बिना कारण के कार्य नहीं होता without cause there is no effect तो जो हुआ है वो है कार्य और जिस से हुआ है वो है कारण शरिर हुआ है कार्य किस से हुआ है पांच महाबुद से बना वो है कारण पांच महाबुद अपने आप मिल गये क्या नहीं माता पिता के चलते पांच महाबुद मिले और शरिर बना रजशुक्र के सियोजन से मा के गर्भ में शरीर बना तो माता पिता भी कारण है पांच महाबुद भी कारण है पांच महाबुद उपादान कारण माता पिता निमित कारण जैसे घड़ा मिट्टी का तो घड़ा वो है कारिया काहे काहे मिट्टी है कारण लेकिन मिट्टी से घड़ा अपने आप बन गया नई किसी ने बनाया है किसने बनाया कुम्भार ने तो कुम्भार भी कारण है तो मिट्टी है उपादान कारण जिससे घड़ा बना और कुम्भार है निमित कारण जिसने घड़ा बनाया बस उसी प्रकार ये जो जगत है ये जो सृष्टी है वो है कार्य एफेक्ट What is the cause? कारण क्या है? उसका कारण है परब्रम्म परमात्मा Without cause there is no effect तो ये जगत है तो इसका कोई कारण होना चाहिए जगत का जो कारण है वो परमात्मा है इसलिए शंकर जी को वंदिन करते हुए हम कहते हैं वंदे जगत कारणं वंदे देव उमापतिं सुरगुरूं वंदे जगत कारणं वंदे पन्डग भूशनं रिगधरं वंदे पशुनां पतिं वन्दे सूर्य शशांक वहनिनयनं वन्दे मुकुंदप्रियं वन्दे भक्त जनाश्रयं चवरदं वन्दे शिवं शंकरं हे भुले नाथ आप इस जगत का कारण हैं लेकिन यहाँ ध्यान देने वाली बात अब आती है घड़े का कारण दो एक तो मिट्टी जिससे घड़ा बना और दूसरे कुमभार जिसने मिट्टी से घड़ा बनाया नेकलेस इफेक्ट कारिय उसके कारण दो एक सोना जिससे नेकलेस बना और दूसरा सोनी जिसने सोने से नेकलेस बनाया तो सोना है उपादान कारण जिससे निकलेस बना सोनी निमित कारण जिसने सोने से निकलेस बनाया बस उसी प्रकार यहां जगत जो है वो है कारिय इफेक्ट और उसका कारण है परब्रह्म परमात्मा लेकिन अब ध्यान देने वाली बात है कि परब्रम परमात माही यहां पर उपादान कारण भी है और निमित कारण भी है यानि बनने वाले भी भगवान और बनाने वाले भी भगवान Why? क्यों भगवान ने पहले ही श्लोक में कहा है कि श्रिष्टी के आदी में केवल मैं ही था सिवाई मेरे कुछ नहीं था लेकिन भगवान ही थे सिवाए भगवान के और कोई नहीं था और सिवाए भगवान के कुछ भी नहीं था इसलिए भगवान ने ही बनाया ये जगत और भगवान ही बने जगत के रूप में सोनी सोना नहीं है सोनी के पास सोना है इसलिए सोनी ने सोने से निकलेस बनाया लेकिन सोनी सोना नहीं है और यहां परमात्मा के पास कुछ नहीं था परमात्मा के सिवाए कोई नहीं था सृष्टी के आदी में केवल परमात्मा परब्रम्म इसलिए परब्रम्म ने ही बनाया और परब्रमही बना जगत इसलिए भीया जब नेकलेस बनता है तो सुवर्ण को उससे अलग करके आप नहीं देख सकते नेकलेस है इसका मतलब सोना है सोने की ही आकार विशेश को नेकलेस कहा है आपने पस उसी प्रकार जगत से आप जगदीश को अलग नहीं कर सकते जगदीश के ही साकार स्वरुप को आप जगद कहते हैं शृष्टी कहते हैं इसलिए हम मानते हैं सर्वम खलू इदम ब्रम्मा जो कुछ है सब पर ब्रम्म ही है अब जगत के होने के लिए जगदीश का होना जरूरी है लेकिन जगदीश के होने के लिए जगदीश का होना जरूरी नहीं नेकलेस के होने के लिए सोने का होना जरूरी है लेकिन सोने के होने के लिए नेकलेस का होना जरूरी है क्या सोना नहीं होगा तो नेकलेस होई नहीं सकता लेकिन नेकलेस ना हो तब भी सोना तो हो सकता है बस उसी प्रकार यदि जगदीश ना हो तो जगत नहीं हो सकता लेकिन जगत ना हो तब भी जगदीश हो सकता इतनी बात को जिसने समझ लिया उसने सब कुछ समझ लिया, पूरा भागवत समझ लिया यह है चतुशलो की भागवत